StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों एक बहुत दुखद खबर आई है जापान से। shinzo abe को शूट किया गया है, उनके ऊपर गोली चलाई गई है। ये आप यहां पर देख सकते हो, former Japan PM Shinzo Abe shot in chest showing no vital signs, attacker arrested. तो इसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज आपको ये बोलना चाहता हूं कि भारत में आप आज भी ज्यादातर लोगों से जब पूछेंगे कि जापान का prime minister कौन है, तो कई लोगों का यही जवाब होगा shinzo abe. इसका कारण यही है कि क्योंकि shinzo abe ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है भारत और जापान के रिलेशंस को इंप्रूव करने में। चाहे कोई भी सरकार हो भारत में, उनके साथ मिलकर काम किया था। और स्पेशली 2014 से नरेंद्र मोदी जी जब से prime minister बने, उनके साथ तो काफ़ी पर्सनल एक बॉन्डिंग थी। और इसीलिए आज देखिए जब ये पूरी खबर आई तो सबसे पहले वर्ल्ड लीडर्स में से one of the first person आप कह सकते हो जिन्होंने यहां पर इसके बारे में ट्वीट किया, एंड he said कि deeply distressed by the attack on my dear friend Abe Shinzo. और उन्होंने कहा कि हमारा प्रेयर्स और थॉट्स आप सभी के साथ है, फैमिली के साथ और स्पेशली जो जापान के लोग हैं उनके साथ है। तो चलिए इसको देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या। और स्पेशली मैं यहां पर बात करूंगा गन कंट्रोल का, क्योंकि स्पेशली यूएस के अंदर आपने देखा होगा काफी ज्यादा शूटिंग्स के मामले होते हैं, लेकिन जापान में क्या है गन कंट्रोल को लेकर एक एग्जाम्पल के तौर पर दिया जाता था कि जापान एक बहुत ही सक्षम देश है जहां पर इस तरह का जो गन कंट्रोल है वो लागू किया गया है सक्सेसफुली। तो चलिए इसको डिटेल से समझते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा एक इंपॉर्टेंट खबर है, इसलिए आपको बता रहा हूं। इलेवेंथ ऑफ जुलाई से जो study iq है उसके ऊपर आपको UPSC का जो Foundation Batch है वो स्टार्ट हो रहा है। चाहे मेंस हो, Prelims हो, हर एक चीज की तैयारी आपको हर रोज सुबह आठ बजे क्लास होगा उसके माध्यम से कराई जाएगी। कोई भी अगर क्लास छूट जाता है डोंट वरी, आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिल जाएगा। लेकिन इसके अलग-अलग फीचर्स आप यहां पर देख सकते हो, जैसे Prelims के लिए एमसीक्यू हो गया, डेली Current Affairs हो गया, सब कुछ कराया जाएगा। मेंस के लिए आंसर राइटिंग कराई जाएगी। इसके अलावा आपको एक मेंटर दिया जाएगा ताकि आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें। ध्यान रखिएगा ये इनॉग्रल ऑफर है, यहां पर आपको सिर्फ पच्चीस हजार के बजाय नाइनटीन थाउजेंड में मिल रहा है अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं अंकित लाइव हमारे ऐप और वेबसाइट पर। तो जल्द से जल्द इसको अवेल करिए। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं सबसे पहले एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए जापान के जो फॉर्मर prime minister हैं shinzo abe, उन्होंने आपको पता होगा दो हज़ार बीस में ही यहाँ पर इस्तीफा दे दिया था। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि वो एक कैंपेनिंग कर रहे थे, specially in the city of Nara, western city of Nara. मैं आपको पहले लोकेशन बताता हूं। ये अगर आप जापान का मैप यहां पर देखोगे तो मेनली चार आइलैंड्स में बटा हुआ है, बड़े आइलैंड्स की अगर हम बात करें तो। तो यहां पर आप देख सकते हो सबसे पहला जो ऊपर वाला आइलैंड है इसको कहते हैं होकाइडो, फिर बीच वाला है इसको कहा जाता है होन्शू, फिर शिकोकू और फिर क्यूशू। तो ये जो चार मेन आइलैंड्स हैं, इसमें जो ये वाला आइलैंड आप देख रहे हो होन्शू आइलैंड, यहीं पर कैपिटल है जापान की टोक्यो। और उसके सदर्न साइड आप देखोगे और स्पेशली वेस्टर्न साइड यहाँ पर शहर है Nara, वहीं पर कैंपेनिंग की जा रही थी इनके द्वारा। और इसी के बीच यहाँ पर जैसा कि आपने अभी स्टार्टिंग में वीडियो में देखा, यहाँ पर पीछे से गोली चलाई गई है। जी हाँ, पीछे से यहाँ पर गोली चलाई गई है बताया जा रहा है। और स्पेशली आप देख सकते हो यहाँ पर जो चीफ कैबिनेट सेक्रेटरी हैं उन्होंने कहा कि अभी जो shinzo abe हैं उनका कंडीशन क्या है उनको नहीं पता। कई लोगों का ये कहना था कि vital साइंस नहीं मिल रहे हैं, मतलब कि क्या वो जिंदा हैं, क्या उनकी मृत्यु हो गई है, ये अभी तक क्लैरिटी नहीं हो रहा है। लेकिन जो लेटेस्ट खबर यही मैं देख पा रहा था कि यहाँ पर उनको बचाने की किसी प्रकार से कोशिश की जा रही है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन हो रहा है, ये सारी चीजें इस समय देखने को मिल रही हैं। और ये जो पूरा हादसा हुआ ये हुआ है साढ़े ग्यारह बजे सुबह, साढ़े ग्यारह बजे मैं जापान का टाइम बता रहा हूँ, मतलब भारत में आप लगभग कह सकते हो आठ बज रहा होगा, सुबह आठ बजे के आसपास। और ये काफी बर्बैरिटी वाला अटैक था जिसको टॉलरेट नहीं किया जाएगा, ऐसा ही वहां की पॉलिटिकल पार्टीज कह रही थी। साथ ही साथ यहां पर आप देख सकते हो कि जो रिपोर्टर्स थे वहां पर, उनका कहना था कि दो इस तरह के दो बार जो गन के साउंड हैं, शॉट के साउंड हैं, वो हमें सुनाई दिए थे, शॉट गन के साउंड। और पीछे से यहां पर अटैक किया गया जैसे मैंने बताया, और जैसे ही अटैक किया गया वो स्ट्रीट पर लेट गए, मतलब कि वो कोलैप्स हो गए वहीं पर shinzo abe, और अपना जो हाथ है वो चेस्ट पर उन्होंने रखा हुआ था। और इसीलिए अब जाकर उनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन वगैरह कैसे भी करके बचाने की कोशिश हो रही है। और आशा यही करते हैं भारत के लोग भी ज्यादातर यही चाहते होंगे कि किसी प्रकार से उनकी जो जान है वो बच जाए। लेकिन यहां पर क्वेश्चन ये भी आएगा कि आखिरकार जब उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया था तो ये कैंपेन क्यों कर रहे थे? देखिए, अपने पार्टीज के लिए अल्टीमेटली कैंपेन किया जाता है, लेकिन ये जो कैंपेन था मैं आपको बताऊं कोई सरकार बनाने के लिए नहीं था। देखो सरकार कैसे बनती है, लोअर हाउस में आपके पास सीट होते हैं कि नहीं होते हैं। जापान के अंदर अगर आप देखोगे वहां का जो सिस्टम है, वहां का जो संसद है, मतलब हमारे यहां तो संसद कहा जाता है पार्लियामेंट, वहां के पार्लियामेंट को कहा जाता है डाइट, ये आप देख सकते हो डाइट कहा जाता है। और इसमें लोअर हाउस को होता है कहा जाता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, और जो अपर हाउस है जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा है उसको वहां पर कहा जाता है हाउस ऑफ काउंसलर्स। तो ये जो पूरा कैंपेनिंग हो रहा था, बेसिकली संडे को इलेक्शन होना था हाउस ऑफ काउंसलर्स के लिए, और ये 245 सीट्स आप देख रहे हो, इसी के लिए पूरी कैंपेनिंग यहां पर चल रही थी। और तभी यहां पर उनके ऊपर अटैक किया गया, स्ट्रीट पर अटैक किया गया। और यहां पर जो सस्पेक्ट अभी के लिए अरेस्ट किया गया है वो 41 इयर्स का, इसका नाम आप देख पाएंगे यामागामी तेत्सुआ। यामागामी तेत्सुआ नाम का पर्सन है जिसके पास गन पाई गई, उसको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है और बताया जा रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली यही मर्डरर होगा। अब जो भी है, लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि गन से मारा गया, देखो अब रीजन क्या है क्या नहीं है ये तो आगे चलकर पता चल पाएगा जब इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा। लेकिन हो सकता है कि मे बी शायद उसको कोई पॉलिसीज नहीं पसंद आ रही होंगी, इन्फ्लेशन बढ़ा है उसको लेकर तो, लेकिन यहां पर अभी तक एग्जैक्टली क्लैरिटी नहीं है कि कोई भी अभी तक नहीं बता पाया है कि क्या कारण होगा, वो आगे चलकर ही पता चल पाएगा। लेकिन क्योंकि गन से मारा गया है तो क्वेश्चन यहां पर सबसे पहले यही आता है, और स्पेशली आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकता है क्योंकि रिसेंटली अमेरिका में भी आपने देखा होगा बहुत इस तरह के हादसे देखने को मिले हैं, और जापान में इस तरह का हादसा देखना ये काफी बड़ा अचंभित करने वाली बात है, क्योंकि मैं अभी आपको बताता हूं, गन कंट्रोल की अगर हम बात करें, कुछ ऐसे देश हैं विश्व के अंदर जिन्होंने काफी स्ट्रिक्ट कंट्रोल किया हुआ है गन लॉस पर। जापान 127 मिलियन पीपल का देश है, मतलब करीब 12.5 करोड़ लोगों का देश है, और वहां पर रेयरली आपको डेथ देखने को मिलता है, मृत्यु देखने को मिलती है बिकॉज ऑफ गन। और साल में 10 से भी कम मृत्यु जापान के अंदर गन की वजह से होती है। और जब से गन एंटर किया है जापान के अंदर, वहां पर काफी स्ट्रिक्ट लॉज लगाए गए हैं। और आप देख सकते हो ये पहला ऐसा देश था जापान पूरे विश्व के अंदर जिन्होंने यहां पर कहा था कि जो गन है वो सिविलियन सोसाइटी के अंदर कोई भी पार्ट प्ले नहीं करना चाहिए, वो प्ले नहीं कर सकता, और इसीलिए गन को हमेशा दूर रखने की कोशिश की जाती है। इसका एक हिस्ट्री भी है, मैं आपको बताता हूं। वर्ल्ड वॉर टू के बाद अगर आप देखोगे तो जापान और वहां के जो लोग हैं उन्होंने बेसिकली पैसिफिज्म को अपनाना स्टार्ट किया। वर्ल्ड वॉर टू में जापान ने बहुत ज्यादा वॉर देखा था, इतनी सारी प्रॉब्लम हुई थी, लोगों की मृत्यु हुई थी, न्यूक्लियर अटैक हुआ था, बॉम्ब गिरा था, और फाइनली यहां पर डिसाइड किया गया कि हम पैसिफिज्म के रास्ते पर जाएंगे। पैसिफिज्म का रास्ता मतलब ये हुआ कि वॉर कोई सोल्यूशन नहीं है, किसी का हत्या करना, मृत्यु करना कोई सोल्यूशन नहीं है, और इसी की फिलॉसफी पर वो देश आगे बढ़ता गया। देखिए गन तो जापान के अंदर तब आया जब अमेरिकन ट्रूप्स ने उनको प्रोवाइड किया। 1946 में कहा कि आपने सिक्योरिटी के लिए जो वहां के पुलिस हैं आप गन अपने पास रखिए, और तभी जाकर गन वहां के सिक्योरिटीज के द्वारा रखा गया। 1958 में लॉ भी बना दिया गया, और यहां पर लॉ के अंदर जापान के अंदर बोला गया कि no person shall possess a firearm, किसी के पास गन नहीं होना चाहिए सिविलियन पर्सन के पास। ऑल्दो धीरे धीरे उसको लूजन कर दिया गया, लेकिन स्टिल आप कह सकते हो कि one of the toughest laws आपको देखने को मिलेगा जापान के अंदर गन अगर किसी को चाहिए तो। और मान भी लो अगर कोई सिविलियन गन लेना चाहता है तो आप देख सकते हैं यहां पर उसको लेने के लिए काफी ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती है, पूरे दिन भर का क्लास अटेंड करना पड़ता है, रिटन टेस्ट को पास करना पड़ता है, एक्यूरेसी शूटिंग रेंज पर जाना होता है और वहां पर एक्यूरेसी 95% की होनी चाहिए तभी आपको गन मिल पाएगा। सिर्फ यही नहीं, आपका मेंटल हेल्थ इवैल्यूएशन किया जाता है हॉस्पिटल के अंदर, बैकग्राउंड चेक होता है, क्रिमिनल रिकॉर्ड देखा जाता है, इंटरव्यूज किए जाते हैं आपके फ्रेंड्स और फैमिलीज के, तब तो जाकर यहां पर गन दिया जाता है। और इसीलिए कहा जाता है one of the toughest laws है जापान में आपको गन मिलना। और गन भी नहीं मिलता है, कहने का मतलब जो हैंड गन है वो तो मिलता ही नहीं है, सिर्फ शॉर्ट गन और राइफल ही आप यहां पर ले सकते हो जो एयर राइफल्स होते हैं। और लेने के बाद भी हर 3 साल में यहां पर वापस से आपको क्लास लेना होता है और एग्जाम देना होता है। तो आप सोचिए, इसी से आपको समझ में आ गया होगा कि जापान में कितना ज्यादा टफ लॉज बनाए गए हैं। लेकिन जापान में यूजुअली क्या है कि डेथ आपको कम देखने को मिलता है, यही एक कारण है। और 2014 में आप देख सकते हो यहां पर कि जस्ट अराउंड 6 इंसिडेंट्स हुए थे जापान में, और आप इसको कंपेयर करो यूएस के साथ, यूएस में लगभग लगभग 33,599 यहां पर इंसिडेंट्स हुए थे बिकॉज ऑफ गन वायलेंस। तो इसी की वजह से गन जो जापान है वो एक काफ़ी सक्सेसफुल देश बताया गया इन कंपैरिजन टू अदर्स। लेकिन ये जिस तरह का हादसा हुआ है उसकी वजह से फर्दर यहाँ पर डिबेट होगा कि और कदम लेने चाहिए क्या जापान के अंदर गन लॉस को लेकर, तो वो तो आगे देखेंगे। लेकिन जहां तक shinzo abe के पूरे टर्म की बात है, मैं आपको बता दूं he is the longest serving prime minister. 2006 में भी वो prime minister बने थे, लेकिन एक साल के बाद यहां पर उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया था। अगेन उस समय भी हेल्थ का कारण था। फिर 2012 से लगातार 2020 तक वो prime minister बने रहे थे और वहां पर भी हेल्थ रीजन की वजह से उन्होंने रेजिग्नेशन दिया था। और आपको पता होगा कि आगे चलकर shinzo abe ने यह बताया कि वापस से मेरे हेल्थ में जो प्रॉब्लम है वो स्टार्ट हो गई है, स्पेशली इंटेस्टाइनल जो डिजीज़ है उसकी प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है। और जब वो ऑफिस में थे तो उनकी अगर पॉलिसीज़ की बात करें, हॉकिश पॉलिसी, डिफेंस और फॉरेन पॉलिसी के लिए वो जाने जाते थे। और स्पेशली उन्होंने ये भी चीज़ कहा था कि जो पैसिफिज्म अपनाया गया था जापान के द्वारा पोस्ट वॉर कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद मैंने आपको बताया पैसिफिज्म के बारे में, उसमें उसके अंदर कुछ बदलाव लाने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा आप देख सकते हो कि उनकी जो इकोनॉमिक पॉलिसीज थी उसको एबेनॉमिक्स कहा जाता था। एबेनॉमिक्स बेसिकली मैं सरल शब्दों में बताऊं तो मॉनेटरी ईजिंग पॉलिसी था, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विडिटी बढ़ाओ मार्केट के अंदर, इकोनॉमी के ऊपर ज़्यादा ध्यान दो, जीडीपी को बढ़ाने की कोशिश करो, तो इस रास्ते पर वो चलते थे और इसी को एबेनॉमिक्स कहा जाता था। और आगे चलकर 2020 में योशिहिदे सुगा को उन्होंने नॉमिनेट किया, ये नेक्स्ट prime minister बने, लेकिन योशिहिदे सुगा भी ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाए। और उसके बाद यहाँ पर अभी जो प्रेजेंट में prime minister हैं वो हैं फूमियो किशिदा, तो ये भी यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। लेकिन जाने से पहले एक और आपको चीज़ बता दूं कि जैसे हमारे देश में आपने देखा होगा जो सेंट्रल बैंक है उनके गवर्नर हैं शक्तिकांता दास, वैसे ही जापान के अंदर वहां पर कहा जाता है बैंक ऑफ जापान बीओजे, और उनके जो गवर्नर है उनको सपोर्ट करते हैं shinzo abe. अब shinzo abe मैंने आपको पहले ही बताया उनके द्वारा जो एबेनॉमिक्स की पॉलिसीज हैं जिसमें ईजिंग, मॉनेटरी ईजिंग किया जाता है, तो इसको लेकर जैसे ही यहाँ पर शूटिंग हुआ, यहाँ पर सवाल खड़ा हो गया कि क्या ये जो पॉलिसी है क्या ये रिवर्स की जाएगी, क्या जो मनी मॉनेटरी ईजिंग पॉलिसी अपनाई जा रही थी कि क्या वो उसको वापस से रिटर्न होगा, तो ये अब सवाल खड़ा हो रहा है इकोनॉमिक के पर्सपेक्टिव से। तो अब देखने वाली बात होगी, बट I hope कि ये जो पूरा वीडियो था उसमें आपको सब कुछ यहाँ पर हर एक पहलू समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या आप बता सकते हैं कि 1904 से 1905 के बीच में जापान ने कौन से देश को हराया था? एक सिंपल क्वेश्चन, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ा हो इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की जो तैयारी है दोस्तों काफ़ी आसान हो गई है। इसका कारण है कि हमारे द्वारा जो LIVE Foundation Batch लाया गया है उसके अंदर आपको अनेकों फीचर्स दिए जा रहे हैं। जल्द से जल्द इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करिए दोस्तों। अंकित लाइव कोड इस्तेमाल करिएगा ताकि आपका जो पूरा सिलेबस है वो कम दाम पर आपको मिल सके। 25,000 में नहीं, सिर्फ 19,000 में आपको ये मिल जाएगा। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।